हम लोग बहुत सारे टिप्स और ट्रिक्स देखते हैं जब weight loss की बात आती है। जब खाने की बात आती है तो टिप्स एंड ट्रिक्स नहीं देखते हैं। टंगड़ी कबाब, पनीर, पकौड़े सब कुछ खाते हैं। लेकिन जब weight loss की बात आती है तो ये होता है कि हाँ कुछ करना नहीं पड़े, मुंह भी नहीं चलाना पड़े, बस खाली weight loss हो जाना चाहिए, इजंट इट? इसलिए मैंने देखा है बहुत सारी पिल्स बिकती हैं, मैंने ये भी देखा है कि काफ़ी झाड़ फूक वाले लोग भी हैं जो आपकी हेल्प करते हैं weight loss में। I am not sure exactly वो क्या करते हैं। और बहुत सारे स्लिमिंग सेंटर्स भी हैं बाय द वे, और उसमें जितना आपके पास पैसा है और थोड़ा और सारा भी खर्च कर देंगे तो उसके गम में तो ज़रूर weight loss हो जाता है। बट आज का जो टॉपिक है वो है एक ऐसा ही नुस्खा जो मैंने देखा है और सुना है कि हॉट वाटर पीने से weight loss होता है क्या, गर्म पानी पीने से weight loss होता है या नहीं होता है, इसकी बात करते हैं। लेकिन मुझे वो बात करने के पहले मेरा एक क्वेश्चन है कि अगर गर्म पानी पीने से weight loss होता है तो जितना आपका खाना बनता है, स्पेशली इंडियन जितने हमारे खाने बनते हैं, जितनी करी होती है, उस सब में हॉट वाटर ही तो होता है, राइट? और हम गर्म खाना ही खाते हैं, तो उससे weight loss क्यों नहीं हो जाता? हम तो दिन रात ही समझ लो आप हॉट वाटर पी रहे हैं, करेक्ट? आई थिंक आपको अपने क्वेश्चन का आंसर अभी तक मिल गया होगा। लेकिन मैं और बता देता हूँ बहुत ही क्लियरली कि मैंने कहीं ऐसा नहीं देखा या पढ़ा है कि हॉट वाटर पीने से आपका weight loss होता है। हाँ, ये ज़रूर होता है कि हॉट वाटर से आपके डाइजेशन में थोड़ी मदद मिले, आपको इंटेस्टाइनल थोड़ा रिलैक्सेशन हो, बॉवेल मूवमेंट बेटर हो सकते हैं। मच लाइक आपने देखा होगा लोग चाय भी पीते हैं सुबह टॉयलेट जाने के पहले और उससे भी उनको हेल्प होती है, राइट? बट लेट्स अंडरस्टैंड किस चीज़ का क्या पर्पस है। अगर आपको weight loss करना है तो प्लीज़ इन सब नुस्खों के पीछे मत पीछे मत जाइए एंड इंस्टेड आप एक रेगुलर रिजीम के तहत weight loss करने का ट्राई करिए। मैं फिर से बताता हूँ उसे कैसे करना है। weight loss अगर आपको करना है तो आपको थोड़ा मुंह बंद रखना है, मतलब कम खाना है और थोड़ा पैर ज़्यादा चलाना है, मतलब मूवमेंट ज़्यादा करना है। इसको सोफिस्टिकेटेड लैंग्वेज में बोलते हैं कैलोरिक डेफिसिट, माने कि आपको खाना कम है और खर्च ज़्यादा करना है। होता है ना, जैसे हम अगर हमें पैसे बचाने होते हैं तो हमें खर्च कम करना है और कमाना ज़्यादा है। अगर आप खर्च ज़्यादा कर देते हो तो उससे बोलते हैं आप किसी के कर्ज में चले गए, करेक्ट? वही आपको यहाँ पे कर्ज क्रिएट करना है कैलोरीज का, अगर आपको weight loss करना है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आप गर्म पानी पीते रहेंगे एंड मेरे हिसाब से ज़्यादा आपको मदद नहीं मिलने वाली। तो समझते हैं कि अगर कैलोरिक डेफिसिट में जाना है तो कैसे करना है। मान लीजिए आपको एक किलो बॉडी फैट रिड्यूस करना है तो उसके लिए आपको 7800 किलो कैलोरी आपको रिड्यूस करनी होगी। आप इसका इसके अलावा और कोई तथ्य नहीं है, ये फैक्ट है, ये सिचुएशन है, ये साइंस है जो आपको एड्रेस करना ही है। तो मान लीजिए अगर आपको 7800 कैलोरी का डेफिसिट क्रिएट करना है तो आप कैसे करेंगे? या तो आप 7800 कैलोरी के बराबर वॉक या रन कर लीजिए, या कुछ भी ऐसा काम करिए जिससे आपकी बॉडी उतना एनर्जी स्पेंड करे, या फिर आप उतना कम खाइए। दूसरा ये भी कर सकते हैं कि आप दोनों को कंबाइन कर सकते हैं, करेक्ट? आपको ऐसा लगेगा कि यार ये आप जितना इजी कह रहे हो ये है नहीं, ऐसे तो 7800 कैलोरी है और डेली हम 2000 कैलोरी ही मैक्सिमम खाते हैं अप्रॉक्सीमेटली एवरेज जो मील का रिकमेंडेशन बताया जाता है वो होता है 2000 kilo calorie consumption per day. तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ भैया आपको एक ही दिन में सब कुछ ये करना है। एक दिन में अगर आप करने का ट्राई करेंगे तो that's not going to be sustainable. In fact आप अगर आप ओवरवेट हैं या ओबीज हैं तो आप 20 दिन का टारगेट लीजिए कि आप 20 दिन में एक किलो बॉडी वेट आप लूज़ करेंगे, बॉडी फैट लूज़ करेंगे, नॉट वेट. पानी भी बहुत ज़्यादा होता है बॉडी में तो पानी भी आप काफ़ी लूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको बॉडी फैट लूज़ करना है। अगर शुरू में ज़्यादा बॉडी वेट लूज़ हो रहा है, इसका मतलब ये भी हो सकता है कि आपका स्वेट लॉस ज़्यादा है, वाटर लॉस ज़्यादा है, क्योंकि बॉडी में सत्तर परसेंट पानी होता है, ठीक है। तो अगर आपको 20 दिन में एक किलो बॉडी फैट आप लूज़ करते हैं तो आप सोचिए अगर आप ऐसे एक एक साल तक आपने ट्राई किया तो आप करीब 18 किलो लूज़ कर सकते हैं, राइट? कि मतलब हर 20 दिन में आप एक किलो लूज़ कर रहे हैं, आप एक महीने में डेढ़ किलो लूज़ कर रहे हैं, और 18 किलो बहुत होता है, आप कितने भी ओबीज हो या ओवरवेट हो तो, करेक्ट? नाउ लेट्स अंडरस्टैंड कि 7800 कैलोरी अगर आपको 20 दिन में लूज़ करना है तो आपको डेली कितना लूज़ करना होगा? आपको करीब 390 कैलोरी के आसपास डेली लूज़ करना है। 390 कैलोरी ज़्यादा नहीं होती है, मतलब अगर आपने 50 कैलोरी वॉकिंग में हर किलोमीटर में यूज़ किया तो आप देखेंगे करीब आपको 8 किलोमीटर डेली चलना है। या फिर ऐसा करिए कि आप 4 किलोमीटर डेली चलिए, 40 मिनट के आसपास, 45 मिनट के आसपास 200 कैलोरी उसमें बर्न करिए। अगर आपका वेट ज़्यादा है, एज है, उस हिसाब से आपका कैलोरी ज़्यादा भी लॉस हो सकता है पर kilometre, but I am saying very broad average. तो जो 200 बचता है वो आप खाने से कम कर सकते हैं, मतलब एक चम्मच शक्कर कम कर दीजिए, दिन भर में दो रोटी, एक सुबह एक शाम, जितना भी खाते हैं उसमें कम कर दिए, कम कर दीजिए। या फिर आप दो चम्मच सुबह चावल कम कर दीजिए, शाम को कम कर दीजिए, राइट? आपने अगर दो चम्मच शुगर कम कर दिया, नथिंग लाइक इट, हो गया आपका 200 कैलोरी कम। अगर आप ये करेंगे तो आपको गर्म पानी पीने वाले नुस्खों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इंस्टेड आप एक sustainable weight loss, fat loss journey की तरफ अग्रसर होंगे और उसको आप रेगुलरली कर सकेंगे। मेरा ये सजेशन है, और अगर नहीं है तो आप इसको सेव कर लीजिए, एक साल बाद हम फिर मिलेंगे और आप मुझे बताना आपने कितना लॉस किया है हॉट वाटर पी के। Good luck.